नमस्कार दोस्तों आप सभी को मेरे चानल में स्वागत है दिल के साथ स्वागत है दोस्तों आज का जो मेरे विशय है बहुत ही विशेश है दोस्तों बहुत ही खास है इसलिए आप इस वीडियो को सुरू से लेके आंत तक देखना है और आंत में मेरे पूछे गए सवाल का जवाब भी देना है तो चलिए वो शब्द क्या है उसके बारे में जाल लेता है हाँ दोस्तों वो शब्द है गुप पेड़ी या गुप पेड़ा मतलब क्या दोस्तों उसका अर्थ होता है मुठी यह होता है न दोस्तों मुठी उसके उपर में दोस्तों आज हम इसी सब के स काता से अन्यक वाक्य सिखी दोस्तों जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही helpful होने वाला है तो चलिए देर नहीं करते हैं अपनी वीडियो को शूर करते हैं दोस्तों अगर आप लोगों को आज का वीडियो कुछ भी काम आया हो या कुछ भी आप लोगों ने सीखा हो तो प्रक्लिक जोर कीजिएगा तो चलिए दोस्तों अपने वीडियो को फटा पर शुरू करते हैं जैसे मैं आप लोगों से कहा आज कांचो मेरे विशय है मुठी क्या कहा दोस्तों मुठी यह क्या है मुठी इसे हम देलगु में क्या बोलते हैं गुप पिडी या गुप मतलब मुठी क्या या मुठा क्या बोलते हैं मुठी या मुठा जो अपने हाथ में भर के आता है ना दोस्तों उसे हम बोलते हैं मुठी में गुप पेटलो मुठी में गुप पेटलो मुठी में चावल हैं मुठी में चावल हैं गुप पेटलो बीयम उन्नाई मुठी में गुपटलो चावल बीयम है उन्नाई मुठी में क्या है गुपटलो ए मुंदी मुठी में गुपटलो क्या है ए मुंदी मुठी भर चावल पकड़ो गुपडी नेंडा बीयम पट्टुको मुठी भर गुपडी नेंडा चावल पकड़ो बीयम पट्टुको उसे अपने मुठी में रखो आतन नी आतन नी वाड नी आम नी गुपटलो उन्चू क्या कहा दोस्तों देखे ना उसे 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 जो शब्द मेरे चुना है वहां पे सिर्लिंग हो सकता है पुलिंग हो सकता है मतलब हमें इतना तो मालूं चल ही गया है और पकड़ो कि हां किसी छोटे के बारे में बोर हैं हो या अपने जो बराबर उमर के होते हैं उनके बारे में बोर हैं हो समझ ने ना दोस्तों मैंने क्या कहा उसे मुठी में रखो मैंने उसे यह जो शब्द प्रयोग किया है तेलगू भाषा में कितने शब्दों का उप्योग किया है दोस्तों आतड़नी वाड़नी आतनिनी आमेनी दाननी पांस सब्दों दोस्तों देखने ना दोस्तों इरे पांस सब्दों को आप चुन सकते हैं लेकिन आमेनी और दाननी क्या दोस्तों आमेनी और दाननी यह दोनों होता इस्त्रिलीम और वाड़ू आतड़ू आतनू यह ज मतलब पोई लड़का हो यह जा हमसे उमर में छोटा हो उसके बारे में हम बोलते हैं अगर किसी को मुठी में रखना हो किसी को अपने काबू में रखना हो तो हम इशारों के साथ भी बोलते हैं और सीक्रेट ले भी बोलते हैं उसे मुठी में रखो आतनेनी या आमेनी गुप पिटलो, मुठी में रखो, उन्चू, उसे मुठी में रखो, उसे मुठी में रखना बहुत मुश्किल है, उसे मुठी में रखना बहुत मुश्किल है, आतनी नी, वाडी नी, आतडी नी, आमी नी, दान नी, मुठी में रखना बहुत मुश्किल है, चाला कस्टम, उसे बड़ा मुश्किन है दोस्तों यहां पर तो मैंने पांच प्रकार के जो शब्द होते हैं उसे उसके जो प्रयोग किया है आप उसमें से किसी एक शब्द को भी चुन सकते हैं मतलब लिंग के पहचान होने बहुत जरूरी है दोस्तों पुली हुगा अगर हमसे छोटे होंगे हमारे दोस्त होंगे जो भी हो सकता है सहेली होंगे जो लड़किया होगी उसम दानी बोल सकते हैं यह हम जो चोटी बहन वोती है वहां भी हम आपर दानी यह सब्द का भी प्रयोग कर सकते हैं तो मैंने क्या कहा तोस्तों उसे मुठी में रखना बहुत मुश्किल है आतनी नी गुपिटल उंचडम चाला कस्टम आतनी या आमी नी गुपिटल उंचडम या उंचुकावडम ऐसे भी बहु सकते हैं चाला कस्टम बहुत मुश्किल है उसे आमी नी या आतनी नी मुठी में रखना गुपिटल उंचडम या गुपिटल उंचुकावडम बहुत मुश्किल है चाला कस्टम आतनी गुप्पेटले उँचु गवडम चाला कस्टम या आमेनी गुप्पेटले उँचु गवडम चाला कस्टम इस प्रकार या बोज सकते हैं मुठी में क्या है जो मुझे दिखाओ मुठी में क्या है जो मुझे दिखाओ गुपपेटलो ए मुझे दिखाओ मुठी में गुपपेटलो क्या है जो ए मुझे दिखाओ मुझे दिखाओ, नाको चूपिंचू, गुपेटलो एम अंदो, नाको चूपिंचू मुठी में कुछ नहीं है, गुपेटलो एमी लेदू मुठी में कुछ भी नहीं है, गुपेटलो एमी लेदू अगर मुठी में ज्यादा कुछ क्वांटिक होते होंगे, तो हम कुछ हेंगे, आपके मुठी में क्या है, तो क्या बोलेंगे? मी गुपेटलो एम उन्नाई, मी गुपेटलो एम उन्नाई, आपकी मुठी में मी गुपेटलो क्या है, एम उन्नाई, क्या है, एम उन्दी अगर है लग रहा है ना दोस्तों वहां पर हम बोलेंगे उन्दी अगर है अक्षर का प्रयोग हो रहा है तो वहां हम बोलेंगे उन्नाई है होता है एक बचन और है जो होता है बहुचन मतलब वाचो के माधियम से दोस्तों, जानते हैं न, उसी के माधियम से हम इन अक्षरों का भी प्रयोग करते हैं. तो दोस्तों, अभी मुझे आप लोगों सवाल पुछने का समय आ चुका है. देखते ही मेरे सवाल का जवाब सबसे पहले मुझे कमेंट शक्षन में कौन देते हैं तो आज का जो मेरे सवाल है मुठी में रूपए हैं मुठी में रूपए हैं देखते ही मेरे सवाल का जवाब सबसे पहले कौन देते हैं तो ठीक है दोस्तों मैं अभी आप लोगों से विदा लेता हूँ और आज की वीडियो से आपने कुछ भी सीखा है तो प्लीज मैं इस वीडियो को लाइब, शेर, कमेंट और सस्क्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा लेकिन हाँ दोस्तों जो भी मेरी वीडियो में नए ने आये हैं प्लीज इसे सस्क्राइब करके नोटिवेशन बिलकुल को आउन करना भी मत भूलेगा और साथ में और पर क्लिक भी जोरू कीजिएगा दोस्तों जिसे मेरी सभी अपडेट्स आपके मोबल स्क्राइब में आते रहे हैं तो ठीक है दोस्तों मैं आप आप लोगों से विदा लेता हूं आप सभी को मेरा नमस्कार